क्याले पहलोग, welcome back to the channel और ये वीडियों हम लोग बात करेंगे SYNC swap की, तो SYNC swap एक decentralized exchange है ZK SYNC पे ZK SYNC का खुद का airdrop होने वाला है, इसके उपर मैंने काफे सारी वीडियो बना चुका हूँ उसमें से जो लास्ट वीडियो बनाई थी, मैंने वो NFTs की ऊपर बनाई थी कि ZK SYNC पे आपको NFTs मिंट करना ज़रूरी है ताकि आपको इसका airdrop मिल सके और अफकोर ZK SYNC पे बहुत सारे apps भी हैं जिनको आपको यूज करना चाहिए but specifically इस वीडियो में मैं SYNC swap की बात करना चाहता हूँ क्यों? क्योंकि SYNC swap ने यहां पे tweet किया था कि we are thrilled to announce the SYNC swap era pioneer campaign the exclusive badge for the true pioneers in the new era ZK SYNC basically यहां पे इनोंने एक task launch किया है SYNC swap जिस पे आप यह पुरा खरोगे तो आपको NFT एक मिल सकती है और जिनके पास भी NFT होगी उनको शायद Airdrop में advantage मिले right and also SYNC swap is one of the going to be one of the main decentralized exchange सबसे बड़ा exchange होने उने अला है ZK SYNC के protocol पे right जो बहुत सारे protocol sorry बहुत सारे daps है but इसमें से जो SYNC swap है वो main होगा जैसे कि Uniswap है Uniswap is the main बहुत सारे decentralized exchange है Ethereum पे but Uniswap main है वैसे ही Polygon पे quick swap main exchange है जिस पर सबसे ज्यादा transaction होता है Binance Chain की बात किया जा तो Binance Chain पे pancake swap main exchange है जहां पे बहुत सारे transaction होता है वैसे ही ZK SYNC की बात करेंगे तो हम लोग को लगता है कि SYNC swap जो है बहुत बड़ा exchange होने वाला है क्योंकि जो ही सबसे लोग initiative layer है राइट इस वीडियो हम लोग SYNC swap को test करेंगे और बाइद वे यह जो NFT है यह आप test करोगे Polygon network पे तो आप देख सकते हो कि अभी तक मैं ट्राइ कर रहा था और यहां पर मेरा एक अभी तक तो इसमें क्या है बेसिकली जो galaxy पर इन्होंने campaign दिया है इसमें कुछ simple सा है इसमें आपको एक NFT में लगी get one NFT आपको करना क्या है इनके tweet को follow करना है retweet करना है tweet को like करना तो यह सब मैं नहीं करने जाओ को यह आप खुद कर लेना मैं लिंक डाल दूगा आभी तक देख सकते हैं कि मेरा एक verify नहीं हुआ अभी तक तो time लग रहा है बत एक याद रहना कि यह जो हो रहा है इसके लिए आप polygon network पे रहोगे ठीक है तो यह होगा यह metamask में जाना और polygon mainnet पे यह task आप करना तो यह nft पहले ले लेना उसके बाद उसके बाद आप swing swap पे आओगे swing swap यहाँ पे network switch करोगे क्योंकि आपने polygon पे किया था तो इसको network switch करोगे और zk-sync era पे आ जाओगे तो polygon से zk-sync era पे मैं जा रहा हूँ अब यहाँ पे कुछ task करेंगे तो जैसे मैंने बताया सिंक swap क्या है it's a seamless and efficient trading on zk-sync era trade and earn crypto smooth than ever before one of the main exchange जो होने वाला है zk-sync पे तो इस पर हम लोग क्या कर सकते हैं इस पर हम लोग trade कर सकते हैं so for example you can trade here like this तो मैं आपको trade करके दिखाता हूँ तो मेरे पास ethereum कितना बड़ा है यहां पर बहुत ज़्यादा नहीं कि मैं light पर बहुत ज़्यादा ट्रांस्पर कर दिया था तो let's see 0.001 ट्रांस्पर करके देखता हूँ वाओ ठीक है तो इतना बस हो गया swap करने I mean swap करते रही है इस पर मतलब एक transaction करते रही है फिलाल oh my god look at this you know transaction fee काफी ज़्यादा है फिलाल 7-1 का transaction fee है जो काफी ज़्यादा है layer 2 हिसाब से बड़ फिलाल कर रहा हूँ मैं क्योंकि मुझे यहां पर airdrop के लिए qualify होना है तो दो थीन डॉलर जा रहा है तो no problem सिंक स्वाप यह देखो transaction हो गया USDC मिल गया मुझे ठीक है उसके अलावा तो यह trade हो गया अब इसमें पूल में जा सकता हूँ पूल में लिकृड़ी प्रवाइड कर सकता हूँ तो सबसे easy तरीका मैंने देखा इस पूल विजर्ट में सबसे best जो पूल है आपको खुद लाकर लिए बता देता है आपको तो यहां पर एंटर फूल तो यहां पर USDC और ETH पूल इसने सेलेक किया है और इस पूल में आप यहां पर कुछ deposit कर सकते हो तो for example अगर मैं one USDC deposit करता हूँ 0.0054 इसको on कर देना add token से the balance proportion आएगा तो यहां पर मैं पूल में भी यहां पर participate कर रहा हूँ तो deposit one USDC to classic pool yes तो यह पूल में भी मैंने यह participate कर लिया यहां पर यह पूल में दिखा रहा है one USDC 0.0 again मैं इसमे और डालूंगा लेकिन फिलहाल के लिए आपको दिखाने के लिए मैंने एक छोटा सा amount यहां पर amount का मैं बैक बास balance तो balance यहां पर और डालना पड़ेगा ZK sink में but in shot आपको मैंने दिखाया कि कैसे आप sink swap पे यहां पर swap कर सकते हो right कोई भी transaction यहां पर swap कर सकते हो जैसे मैंने किया and उसके बाद pools में आके सबसे best है pool wizard पे click करो जो सबसे best pool है और यहां पे enter pool करो और equal amount का यहां पर liquidity provide करें तो फिलहाल यह कर सकते हो और तो मुझे कुछ दिखाई नहीं देरा और और प्रोडक्ट्स आ रहे हैं लांच पिज आओगे तो into the new era no launch project तो यहां पर basically नए launch projects भी आएंगे that's it so फिलहाल आप trade करो और यहां पर पूल में participate करो इनका discord definitely join करे नहां पर देख पर इस NFT को मिंट कर लो Sink Swap और बहुत सिंपल सा टास्क है retweet follow करना है और Sink Swap की NFT आपकी आजाएगी तो वह सबसे पहले कर लो उसका मैं link डाल दूँगा and by the way guys as you know कि ZK Singh का airdrop काफी बड़ा होने और इसके लिए मैं काफी वीडियो बना चुका हूँ तो इसके उपर जित इसके अलड़ी playlist है thank you so much for watching and hopefully हम सभी को Sink Swap का airdrop मिलना चाहिए ZK Singh का airdrop मिलना चाहिए I'll see you in the next video take care